This video is sponsored by Toroid. अगर आप एक ऐसा electric bike लेना चाहते हैं जिसे आप डेली कम्यूटिंग के साथ साथ लॉन्ग राइड भी कर पाए, तो आप टोरॉइड की रुद्रा बाइक्स देख सकते हैं। और कंपनी का अभी प्री फेस्टिव ऑफर चल रहा है, इनका 15 एंड 20 H model पे कंपनी अप टू 3000 का डिस्काउंट दे रही है। सो बुक करने के लिए या इसके रिलेटेड ज़्यादा जानकारी के लिए कृपया डिस्क्रिप्शन चेक करें। Riding an electric cycle is fun, मजा आता है electric cycle चलाने में, बट अक्सर हम जितना एक्सपेक्ट करते हैं उतना परफॉर्मेंस नहीं मिल पाता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि हम अक्सर electric cycle को आम साइकिल की तरह ट्रीट करते हैं और एक्चुअल में जैसे चलाना चाहिए, इसे मेंटेन करना चाहिए, हम वैसा नहीं करते हैं या फिर हमें सही तरीका पता ही नहीं रहता है। तो इसलिए आज इस वीडियो में मैं 5 ऐसी टिप्स एंड टेक्निक्स बताऊंगा जिससे आपकी ओवरऑल राइडिंग रेंज इंप्रूव होगी, आपकी बैटरी लाइफ इंप्रूव होगी और ओवरऑल आप एक क्वालिटी राइड एक्सपीरियंस कर पाएंगे। सो हाय, मेरा नाम है अजय और the E-Bike Show में आप सबका स्वागत है। Before starting the bike, wheel and handle की अलाइनमेंट चेक करें, ब्रेक्स की फार्मनेस चेक करें, अगर सही नहीं है तो इसे ट्यून कर ले, क्रैंक चेक करें कहीं लूज तो नहीं है, और बैटरी इंस्टॉलेशन से पहले चेक कर ले कहीं कनेक्टर में डस्ट या मॉइस्चर तो नहीं है, अगर हो तो इसे पहले अच्छे से क्लीन कर ले एंड then battery को इंस्टॉल करें। And most importantly tyre pressure check करें, क्योंकि टायर प्रेशर पे बाइक की एक्चुअल परफॉर्मेंस काफी हद तक डिपेंड करता है। So always maintain the tyre pressure. In general keep it between 30 to 40 PSI और check the tyres for the same, क्योंकि टायर्स पे ही PSI mention रहता है। अगर आप अपने electric cycle के साथ ज़्यादा दूर तक राइड करना चाहते हैं, मतलब अगर आपको ज़्यादा रेंज चाहिए, तो आपको 70-30 रेशियो फॉलो करना होगा। That means 70% आपको पास मोड में चलाना होगा और 30% थ्रॉटल में। And trust me, electric cycle को पैडल्स के साथ चलाने में ज़्यादा मजा आता है। बट ऐसा भी नहीं है कि आप हमेशा highest level of pedal assist पे चलाएं। I recommend to use level 3 most of the times and switch it between level 4 and 5 as per road conditions. और अगर बाइक लेवल 3 का हो तो आप लेवल 2 का इस्तेमाल कर सकते हैं in a combination with level 3। वैसे बाइक में अगर गियर्स हो तो लेवल 1 पे भी आप आसानी से चला पाएंगे। Well in case of heavy traffic या फिर जहां पे पैडलिंग करना मुश्किल हो तो इन सच कंडीशंस आप थ्रॉटल यूज कर सकते हैं एक स्ट्रेस फ्री राइडिंग के लिए।
Electric cycle की मेन पावर सोर्स होती है इसकी बैटरी। बैटरी को आप जितने अच्छे से मेंटेन करेंगे, बैटरी की हेल्थ भी उतना ही अच्छा रहेगा और आपको एफिशिएंट परफॉर्मेंस मिलेगा for a longer period of time. So battery की गुड हेल्थ के लिए आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखना होगा। फर्स्ट, बैटरी को कभी भी फुल्ली ड्रेन होने ना दें। कोशिश कीजिए 20 to 30% battery रहते ही इसे चार्ज कर लें और चार्ज होने के बाद as soon as possible charger को अनप्लग करें और फिर कुछ देर बाद राइड पे निकले, तुरंत बैटरी को यूज ना करें। दूसरा, बाइक को कभी भी कड़ी धूप में पार्क ना करें या बैटरी को कभी भी अबव 30 डिग्री सेंटीग्रेड की टेम्परेचर पे स्टोर ना करें, इससे बैटरी की एफिशिएंसी लॉस हो सकता है। So always try to keep the battery in a dry cool place जहां की तापमान 30 से कम हो। वैसे extremely low temperature will also damage the battery, so ये चीज ध्यान में रखें। और तीसरा, बैटरी को कभी भी डायरेक्ट पानी से ना धोएं या फिर अगर आप बारिश में चला रहे हैं तो घर पहुंचते ही बैटरी को अच्छे से ड्राई करें। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो कनेक्टर में जंग लग सकता है and as a result electricity अच्छे से ट्रांसफर नहीं होगा, जिससे हो सकता है आपको रेंज भी कम मिले। सो ये चीज आपको ध्यान में रखना चाहिए बैटरी के साथ। एफिशिएंट राइडिंग के लिए समय समय पे यूजेस के हिसाब से गियर्स एंड ब्रेक्स को ट्यून कर लेना चाहिए। Generally in electric bikes 400 to 500 kilometres के बाद गियर्स एंड ब्रेक्स को प्रॉपरली सेट करना चाहिए और साथ में डिस्क पैड भी चेक करना चाहिए कहीं ज़्यादा घिस तो नहीं गया है। एज अ जनरल रूल, अगर डिस्क पैड घिसते घिसते 1 mm तक हो गया हो तो आप समझ लेना इसे रिप्लेस करने की जरूरत है। And one more thing, bike के स्टैंडिंग अवस्था में आप कभी भी गियर्स चेंज ना करें, इससे ड्राइव ट्रेन डैमेज हो सकता है, तो ये चीज़ भी ध्यान में रखें। चेन आपकी ड्राइव ट्रेन की एक क्रूशियल पार्ट है। इससे गियर्स, डिरेलर और आपकी पैडलिंग एफिशिएंसी पे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है। सो चेन जितना स्मूथ रहेगा आपको उतना ही मजा आएगा राइड करने में और आपको एफर्ट भी कम लगाना पड़ेगा। सो चेन की ऑयलिंग टाइम टू टाइम कर लेना चाहिए। एज अ जनरल रूल आपको एवरी 200 किलोमीटर्स के बाद चेन की ऑयलिंग कर लेना चाहिए। बट हाँ, ज़्यादा ऑयलिंग ना करें, इससे परफॉर्मेंस पे नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। सो जितना ज़रूरत हो उतना ही ऑयलिंग करें। वैसे प्रोफेशनल राइडर ऑलमोस्ट रोजाना चेन की ऑयलिंग करते हैं, तो अगर आपको लगे कि चेन काफ़ी ड्राई हो चुका है और ये स्मूथली रोटेट नहीं कर रहा है तो इस दौरान आपको चेन की ऑयलिंग कर लेना चाहिए। सो ऑप्टिमम परफॉर्मेंस के लिए चेन की ऑयलिंग काफ़ी ज़रूरी है, इसे इग्नोर ना करें। इसके अलावा अगर आप ज़्यादा रेंज चाहते हैं तो राइडिंग के दौरान अननेसेसरी ज़्यादा लोड कैरी ना करें, जितना कम हो सके उतना लोड कैरी करें।
So this are the 5 tips and techniques जिसे यूज कर आप अपनी राइडिंग रेंज इंक्रीज कर पाएंगे, बैटरी की हेल्थ इंप्रूव कर पाएंगे और ओवरऑल आप एक क्वालिटी राइड एक्सपीरियंस कर पाएंगे। तो बस आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं किसी और एक नए वीडियो में। मैं अजय साइनिंग ऑफ।